नमस्कार दोस्तों, Vastu Gyan में आपका स्वागत है। यदि आप परेशान हैं कि आपका विवाह नहीं हो रहा है या घर में कोई विवाह योग्य युवक या युवती है जिसकी शादी नहीं हो रही है या शादी में बाधाएं आ रही हैं, कभी-कभी ग्रहों की स्थिति के कारण ऐसा होता है तो कभी जन्म कुंडली में दोष के कारण विवाह में देरी होती है। तो परेशान ना हो, मैं आपको इस समस्या के समाधान के लिए कुछ उपाय बताऊंगी। यदि किसी युवक और युवती का विवाह नहीं हो रहा हो तो आप इन उपायों को आजमा सकते हैं। ऐसा करने पर विवाह में आ रही रुकावट दूर हो जाएगी। पहला उपाय, यदि विवाह के अवसर पर किसी कन्या की मेहंदी की रस्म हो रही हो तो यदि अविवाहित कन्या उसे मेहंदी लगाए तो उसका विवाह जल्दी होता है। दूसरा उपाय, मंगली होने के कारण यदि कन्या विवाह ना हो रहा हो तो वह प्रत्येक मंगलवार को मूंगे की माला से 11 बार इस मंत्र का जाप करे। मंत्र है ओम ह्रीं कलीम सर्वपूजे देवी मंगल चंडिके हु फट स्वाहा। तीसरा उपाय, गुरुवार को केले, पीपल या बरगद के वृक्ष में जल अर्पित करें, शीघ्र विवाह होगा। चौथा उपाय, जिस युवक का विवाह ना हो पा रहा हो तो 21 मंगलवार को शाम के समय किसी भी हनुमान मंदिर में जाकर उनके माथे से थोड़ा सा सिंदूर लेकर उसी मंदिर में राम सीता की मूर्ति के चरणों में लगा दें और शीघ्र विवाह हेतु उनसे प्रार्थना करें। पांचवा उपाय, आयु होने पर यदि कन्या का विवाह में बाधा आ रही हो तो शुक्रवार की रात्रि 8 सूखे छुआरे जल में अच्छी तरह उबालकर जल सहित ही अपने सिरहाने पर रखकर सोएं। शनिवार को बहते जल में प्रवाहित कर दें। छठा उपाय, विवाह योग्य लड़की के लिए वास्तु में पश्चिम दिशा बेहतर मानी जाती है। इन्हें इसी दिशा में सिर रखकर सोना चाहिए। इसके साथ ही लड़के को दक्षिण दिशा में सिर रखकर सोना चाहिए। दोस्तों, बाधाएं हमारी जिंदगी का एक हिस्सा है, पर इन बाधाओं से निराश नहीं होना चाहिए। कोई समस्या है तो समाधान भी है। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।